प्रब किस प्रकार से हिंसा और अत्याचार करने पर उतर आई है आमाद्मी पार्टी दूदा दिनों के बाद भी अर्विंद केजरीवाग अपनी जुबान नहीं खोल पा रहे हैं जब सवाल पत्रकारों के द्वारा पूछा जाता है तो माइक ढकेल देते हैं उनके मंत्री आकर कहते हैं कपड़े कितने पटे लंगडा नहीं रही थी यूट्यूबर्स और बाकी ऑनलाइन ट्रोल्स के माध्यम से ना केवल उनको विक्टम शेम किया जा रहा है बलकि उनको बलातकार करने की और मारने की धंकी भी दी जा रही है दुराचार फिर दुश प्रचार और अब किस प्रकार से हिंसा और अत्याचार करने पर उतर आई है आमाद्मी पार्टी यही उनका व्यवार बन चुका है जिस प्रकार से एक राज्यसवास सांसत आमाद्मी पार्टी की महिला सांसत को आमाद्मी पार्टी के मुख्या के निवास पर ही पीटा जा और उल्टा कभी जो पिडिता है उसका चरित्रहरन करते हैं कभी विक्टम शेमिंग करते हैं उनके मंत्री आकर कहते हैं कपड़े कितने फटे लंगडा नहीं रही थी और अब हम देख रहे हैं कि यूट्यूबर्स और बाकी ऑनलाइन ट्रोल्स के माध्यम से ना केवल उनको विक्टम शेम किया जा रहा है बलकि उनको बलातकार करने की और मारने की धंकी भी दी जा रही है ये एएपी का मतलब एंटी औरत पार्टी बन चुका है इसलिए तो अर्विंद केजरिवाल अपनी राजसभा सांसत के साथ एक महिला के साथ नहीं है वो बिभव कुमार को स इस प्रकार से महिला उत्पीडं करने वाले व्यक्ति के साथ खडी हैं जबकि संजे सिंग ने कहा है कि इसी व्यक्ति ने उत्पीडं किया था तो यह दिखाता है की इनका असली चहरा और चरितर क्या है आज दिल्ली पुलिस को तो संग्यान लेना ही चाहिए पर तो अर्व झाल झाल